जीके के अल एक्जाम के लिए और ये हर चेप्टर से कोश्चन होगा तो चलिए शुरू करते हैं वही मंडल में ओजन पर्थ हमारी रक्षा कीन कीर्णों से करते हैं तो प्राब्रेगनी कीर्णों से प्राक्सी क्या है तो वायू प्रदूसक है ग्रीन हाउस पर भाव के प्रदेश में पाया जाता है वही मंडल में कौन सी गई सरवादिक नाइट्रोजन कीसी छेत में प्राक्रिया किसकी है तो ज्यादा प्राक्सी लगाने की भारत में अधिक्तम प्राक्षादन छेत तो आरक्षा प्राक्रणो क्रिया है था सोना कीसी तो बं को खा जाता है भारत में अधिकांग्स ब्न सम्पदा मालिक तो मालिक कोन है तो मालिक तो म कीसे मान fare और प्राक्रण करीं की प्रकिरिया कैसी होती है तो बहु अनुसासनिक होती है प्रयावरन अध्यान की प्रकिरिया हार तो उस सबक है जो आपको बेहतर होने का मौका देता देगी हम चारों और जिन दिशाओं से घीरे हुए हैं उसका योग क्या तो प्रयावरन कहलाता है वैस्वी के प्रयावरन के लिए सरवाधिक महत्यकुन उस नकटी बंधी बन है और परेवरन उन बाहरी दिशाओं और प्रहाओं को यूग है जो प्रित्वी तल पर जिवों के विकास को तो निकोलस ने कहा था ये किस ने कहा था निकोलस ने कहा था परेवरन एक वहाँ सकती है जो कि हमें पर भावित करती है यह कथन तो सीसी पारक का विशुम परेवरन जगरुपता की शुरुवात कि इसने की थी तो बिलियम हेवेट ने परेवरन का जैविक कारक क्या है तो बनस्पति है परेवरन का जैविक कारक क्या है तो बनस्पति है विश्व में परियाबरन जग रूगता तो बिलियम है वेंट ने किया था यह कर्थन किसका है कि जीवों के परिष्थित की का को का योग परियाबरन है तो ए फिटिंस का है परियाबरनी निश्चयवाद के प्रत्राइब कौन थे तो कार्ड रीटर थे वस्टुहेद्धू क में परियाबरन भारत की प्रत्रम महिला राज़ूत का तो बिजय लक्ष्मी पंडित थी सब मिक्स कोश्चन है इसमें हर तरह का चेप्टर से आएगा भारत के प्रथम पर्मानु रियक्टर का नाम क्या है तो अपसरा है भारत की प्रथम महिला पाइलट कौन थी तो हेमा माथूर थी भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष मिर्याकुमार भारत के प्रथम साम नात्व चेटरजी धे इसमें हर तरह का कौस्चन आपको मिलेगा है यह हर एक्जाम के लिए ज़िए भरत के पहले मुख्य चुनाव आयोगत्र इतो सुकमार您 भारत के पहले ग्रिह मंत्री कौन थे तो सर्दार बॉलब भाई पटेल थे भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे तो सर्दार बलब बल्देव सिंह थे भारत के पहले बीत मंत्री कौन थे तो आरके सनुखम चेटी चेटी थे अब चनल को सब्सक्राइब भीष करते रहिए भारत के पहले स्fferमंतृं मुलानव अब उठ्वान्ब उठ्वारत के प्रत्वम फूरूुष महिला देखते हैं तो प्रत्र blaming के प्रत्रम फूरॉ आंटर ये उठ्वावन मंतृत विटन है ये अब這麼 चैप्टर भारत के प्रथम पुरूश एवं महिला से चलिए आगे देखते हैं अगला कुश्चन क्या आता है शोतन्त भारत के प्रथम ते था अन्तिम भारती गॉर्णर जर्नर तो स्टी राजगो पराचारी प्रथम वाएस राय यानि अन्तिम गॉर्णर लाड कैनी भारत आने वाला प्रथम ऑंग्रेज राल्फ फिंच और रास्ट पती प्रथम कौन थे द्थोटर अजेंस प्र उप राष्ट्पति डाक्टर सर्परिराधा क्रिश्णन महिला राष्ट्पति पहली तो प्रतिभा देविश्नी पार्टिग और मुस्लिम महिला राष्ट्पति डाक्टर जाकिर हुसेन परधानमंति पंडित ज्वाहरलाल नेहरू जो की प्रथम से सब प्रथम ही चल रहा है चलिए अगला देखते हैं अगला को ना रहे हैं महिला प्रधानमांति इंजा गांधी 1966 में उप्रधानमांति बल्लव फाइप पतेल पूरता गईर कांग्रेसी प्रधानमांति अटल बिहारी बजपेई और राजपाल महिला यानि स्रोजनी नाइडू उत्तर प्रदेश में फर्स्ट राजपाल थी चलिए आगे क्या आता है मुख मंत्री महिला सुचिता किरिपलानी उत्तर प्रदेश लोगसभा अध्यक्ष जीवी मावलंकर लोगसभा अध्यक्ष महिला मीर्या कुमार और लोगसभा उपाध्यक्ष सायनम अयंगार थे और चैनल को थोड़ा शे ताज सभा पाध्यक्ष महिला वाइलेट अल्वा विपक्ष नेता राज सभा तो कमला पती त्रिपाथी विपक्ष नेता लोगसभा रामसुभाग सिंग थे चलिए अब आगे देखते हैं अस्थाई अध्यक्ष सम्विधान सभात वाजन परसाद और अस्थाई अध्यक्ष तो सचिता नंसीन रथम चुनाव अयुक्त सुक्मार सेंथ कमांडर इनचीफ जनरल करियप्पा थे अब देखते हैं कौन से चेप्टर आता है अब तो मन की भावना को संभालने वाला इ दिन्दगी के उचाईयों में सबसे उपर होता है अब फिल्ड मार्साल जनरल मनेक सा अब एससी और बिहार पुलीस में पूछा गया प्रश्ण सबसे हलकी धातू तो लिठियम सबसे भारी धातू तो असमियम सबसे कट्वर धातू तो प्लेटिनम है एससी और बिहार पु खालाता है तो मीठियन को नॉबेल गैस कहलाता है तो हिलियम को वेहुतधारा मापी जाती है तो अमीटर से पारा का प्रमूख एसक है तो सिने बार पारा का प्रमूख एसक है मुझें तिटाली काइब इसका तो जे इंद ने किया था रडार का एbn इस यह तो टेले ऑम यंग ने किय था गुर्टवत कर सिफ में तो नुूटवन किया था शीरका व अचार में कौन सा अमले होता है तो ACT के अमल होता है सिर्का और अचार में अब देखते हैं आगे याज वह लहसून में गंध होता है तो उसमें उपास्थित पोटाइसियम के करण एक स्कीर्णों की खोई तो इंटेजन ने किया था स्कूटर के अविस्कारक ब्राड शा इवावलोर के अविस्कारक कोल्ट समुद्ध की गहराई में आपने को फायदो मीटर से मापा जाता है है समुद्ध की गहराई DNA सटचना का मडरल टुवाट्शन इवाक क्रीक ने प्रयोक साला में सबसे बनने वाला पहला तर्तो इउरिया टेली फोन के अविस्कारक ग्राहम बेल भारद वरा छुड़ा गया पहला उपगरह तो आर्यभहट है भारद वराद वरा छुड़ा गया पहला उपगरह योग और जीव बिग्यान के जन्दाता अरस्तू डाइनमाइट के अविस्कारों के अलफेड नोवेल चन्दमा पर उतरने वाला पहला आदमी तो नील आर्मस्टांग चन्दमा पर उतरने वाला था अंतरिक्ष में जाने वाले पहले आदमी यूरी गागरी सबसे बड़ी हड़ी फिमर जांक की होती है सबसे च्टेपिज कान की संसार का सबसे बड़ा फूस्ट रेफ्लेशिया होता है किस वीटामिन में कुबाल्ट तो वीटामिन से बी व उन से बी ए से प्रायम बी की कमी से बेरी बेरी टाइप हाइड से सरीज के कौन सा आंग परभावित होता है चली आगे देखते हैं अगला कौन सा कोश्चन आता है एक लूइ पास्चर ने पानी में हवा का अवक्तर लिंस से बुलबुला कि जाता है विधु विश्वत रेखा नियूटम और सुझ योद्र से पहरे सुझ दिखाई तो परकास का अपवर्तन इन धनुस बनने का करण है अपवर्तन ताप बढ़ने पढ़नी की चाल पर क्या पढ़ता है तो बढ़ ज जाती है पिश्वत रेखा पर किशी बस्तु का भार नियूंतम होता है चलिए आगे देखते हैं यदि हम चनवा पर से अकास देखें तो काला दिखाई देगा इुरिया को शरीर से अलग गुर्दे करता है मानो तो अच्छा का रंग होता है तो मेलानीन और कच्छे फलों क पकाने में काम आता है तो इथिलीन काम में आता है अब देखते हैं आगे क्या मोटिवेशन रहता है या क्या रहता है डूब कर मेहनत करो अपने सपनों के लिए क्योंकि कल जब उहरोगे तो निखरोगे नेशनल पार्क महत्पून भाहत का प्रथम राष्ट्य उध्यान में है जिम कार्वेट का पुरान नाम हैली नेशनल पार्क है देश में सबसे अधिक राष्ट्य उध्यान कहा है तो मध्य परदेश में सबसे अधिक राष्ट्य उध्यान है अब देखते हैं आगे अगला कौन सा आता है भारत का सबसे बढ़ राष्ट्य उध्यान कौन सा है तो हिमीष जमुकस्मीर के लिए जन्पद में है हिमीष राष्ट्य उध्यान कितने किलोमीटर में फेला हुए है तो 35 और 60 किलोमीटर में जाड़े में साइवेरिया से भारत में किवला देव राष्ट्य धना बिहार आजस्थान में है सदिश्त का भारत में भाग अभ्यान की अस्थापना 1545 में कारबेट भारत के भाग अभ्यान की अस्थापना उन्हें सो अंठावन में बांधोक और भारत के बागा भेयान की उन्हें सो और शठ्ष में आतों अर्थम भोज योकितार स्थान में है तो उन्हें सो तीहत्तर में स्थापना किया गया था बांदीपूर राष्ट्री उध्यान तो उन्हें सो तीहत्तर में मानस भारत के बागा भेयान उन्हें सो तीहत्तर में ये तीनों तीहत्तर में ही किया गया था लोग देखते हैं आगे पलावू भारत के बाग अफेरा 1973 में सिमली पाल भारत के 1973 में सुन्दर बन ये भी 73 में सब 73 कहीं चल रहा है एक जगह सब कर दी हैं याद करने में आप लोगों को असानी होगा तो चलिए आगे देखते हैं लाकून कोश्च चनाता है पेरियार भारत के 1978 में नगार्जुंग सागर तो 1982 में और बक्षा सागर के बाद बांध अभ्यात्रन बुक्षा हो जाएगा तो 1982 में इसका स्थापना किया गया था नाम दफ़ा के बाघवे उन्हेशो ब्यासी में इंद्रा उत्ती के बाघवे उन्हेशो ब्यासी में ही किया थाइंक क्यूँ यहां पर आपका स्नॉप्त होता है और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद झाल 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 झाल